कोई भी दिक्कत आए तो बता दीजिएगा चलिए आज का एजेंड़ा जो है एजेंड़ा क्या है सर इंकम टेक्स और इंकम टेक्स को कैसे स्टडी किया जाए काफि सारे बच्चे परिशान इसको लेके है एक तो एक्जाम के बिट्विन साइट छुट्टी कम है छुट्टी एक साथ सब को देखना फिर सब को रिवाइज करना उसके साथ साथ कैसे पॉसिबल होगा तो जब तक हम स्ट्रेटेजी नहीं बनाएंगे तो नौट पॉसिबल तो बड़ी सीधी सी बात है कि मैं आपका स्लेबस अगर देखूं तो सर ये हमारे पांच यूनिट है पांच में से इस वाले यूनिट को आप एक परकार से अभी कट कर दीजिए क्योंकि ये रेगुलर कॉलेज में इंटर्नल का पार्ट है एक्जाम में इसमें से बड़े छोटे छोटे से थेरिटिकल सवाल आते हैं तो पहले तो एक बड़न खतम हो गया सर ये वाला पार्ट हमारा मैं दीरे-दीरे करके आंगा तो हमें जो पढ़ना है कैसे कैसे पढ़ना है किस टॉपिक में क्या है क्योंकि काफे सारे बच्चे क्या करते हैं डिक साइट से अपना già बस डाउनलूड किया उसके बाद फिर मैच करना चालू किया किताब से फिर किताब में देखा भाई या 19 चप्टर आपकी किताब में मेरे खाल 18 19 चप्टर के काउंटिंग में दे रखा है बुक के अंदर फिर बच्चे परिशान होते हैं सर 19 चप्टर है आपने तो अभी तक 4 चप्टर कराया तीनी चप्टर कराया इसमें बुक में तो 19-20 चप्टर दे रखा है तो उससे क्या होते हैं और ज्यादा वो पैनिक कर लेते हैं कि अब तो नहीं होगा कैसे करेंगे पढ़ने का सिंपल सा स्ट्रेटेजी है मैं टाइम के साथ बताऊंगा कि आप रिवीजन भी करेंगे क्योंकि दस के बाद आपका टेस्ट भी होगा तो किस तरीके से आपको करना है नहीं करना वो सारी बातों को आप ध्यान से सुनिएगा और उसक पूछा गया है बेसिक कॉंसेप्ट सर बेसिक कॉंसेप्ट में क्या बताया गया सर बेसिक कॉंसेप्ट में इंकम टेक्स का बैक ग्राउंड कि हमारे डारेक्ट टेक्स होते हैं इन डारेक्ट टेक्स होते हैं इसका एक्जाम से कोई लेना देना नहीं है मैं आपका बड़न हटाते जा रहा हूं इसके अंदर अब जो basic concept है इसके अंदर person की definition आपको पता होना चाहिए assessment year पता होना चाहिए आपका ssc पता होना चाहिए और previous year पता होना चाहिए agriculture income को अभी मैं mark नहीं कर रहा मैं एक एक point को mark करता जाऊंगा सर इसको अगर जितने मैंने अंडर लाइन किये हैं यह इसको पढ़ने में पता है कितना time लगेगा hardly two hours दो गंटे में chapter खतम है सर यह वाला point जो मैं अंडर मांक किया है और यह जब आप कर लेते हैं तो आपके एक chapter पूरा finished हो जाता है एस पर आपके बुक जो given है आपको चाहे आपका ग्रीस आओ जाये चाहे वीके सिंगानिया है तो डियू का स्लेवस देने का तरीका अलग है डियू तो बोलती है पांची चप्टर है भाई हमारे तो लेकिन फिर उसको चप्टर में device करें तो इसके लिए आपको कितना time लगना चाहिए maximum to maximum आपका two hours और इसमें से सर एक्जाम में आएगा क्या दो घंटे लगेंगे तो बड़ा कम लग रहा है बिल्कुल hundred percent एक्जाम में आएंगे सवाल पढ़ने का पहला तरीका इसको ध्या मैं point भी कर देता हूं सर residential status को आप priority basis पे ले इसको करने के लिए आपका one day जाएगा one day इसको करने में one day जिसके underline मैं करूंगा वो एक्जाम में आएगा जिसके नीचे मैं underline नहीं करूंगा मैं बताता भी जाओंगा एक्जाम के लिए important है या नहीं है तो सर residential status आप सभी ने भी कर रहा है ज्यादा time नहीं लगेगा आप एक दिन में easily खतम हो सकते वही 182 days आपका 63 65 days 120 days exception case Indian origin उसके बाद वो income वाले जो चार्ट बनाए थे हमने वो सारा करना है जिसमें yes और no देखा था सर इसके बाद अब बच्चता है agriculture income और exempted income मैं हर बच्चों को कहूंगा हाला कि यह स्लेबस में है लेकिन जो यह जो topic है agriculture और exempted income की बात चल रही है यहाँ पे यानि यह वाला पार्ट इन पार्ट को और agriculture income इन पार्ट को मैं student को सबसे last में भी करवाता हूँ और मैं advice भी करता हूँ के सबसे last में करिये तो जब कभी भी unit 1 करे तो इसको छोड़ के चले क्योंकि पढ़ने का देखो जब तक आपको पता नहीं होगा कि किस से connected है उसके पीछे logic और reason भी बताऊँ है तो एक दिन के अंदर एक दिन आप चाहो तो एक या डेडर दिन मैं मानलू आप यह पूरा स्लेव साइब एक दिन का मतलब यह मत समझना कि 24 गंटे पढ़ रहे हो आप एक दिन का मतलब आप 4-5 गंटे पढ़ोगे और वो डेडिकेटली ऐसा नहीं कि आप पढ़ते भी पढ़ते जारे हो टीवी पिँभी देख रहे हो पढ़ते जारे रहे हो इसमें एक दिन का मतलब phone रहा switch off हो गया हमारा पहले हमने पूरा concept देख लिया वीडियो wise और वीडियो के उपर काफी बच्चे बोल रहें सर स्टार लगा दो तो मैं कल स्टार लगा दूँगा इस वीडियो के उपर जो बच्चे live में है कि इसमें से भी कौन सी classes देख लोगे तो आपका topic रिवाइज हो जाएगा क्योंकि होता क्या है ना कि मैं question जब board पे करा रहा हूँ ना तो एक question में मैं 20 minute लूँगा और साइद आपको concept पता है तो उसमें आप 5 minute में कर लो हो सकता है ऐसा capital gain को मैं पढ़ूँगा फिर समझाऊँगा फिर पूछूँगा और आपको पता चला है यह तो है बस net sale consideration cost of equation खतम हो गया है तो मैं आदा घंटा ले सकता हूँ board पे करवाने में लेकिन आप उसमें 5 minute भी लगा सकते हो तो questions पे उसी तरीके से मैं star mark या question arrange करूँगा जो बच्चे live class में रहते हैं folder जिनके पास है content वाले folder में मैं upload कर दूँगा offline वाले बच्चे भी इसी को follow करें सर residential status अगर आपने पहले से proper noting करी है तो I don't think कि आपको एक दिन से ज़्यादा इसको revision के लिए चाहिए फटा फट से revision हो जाएगा हम revision chapter भी बनाएंगे lecture जिसमें मेरी कोशिस रहेगी जैसे एक unit है one short में पूरा एक घंटे में पूरा चप्टर revise करा दिया जाए पहले एक बार slaves कातम हो जाए तब मैं उसके उपर काम करना है start करूँआ सर first unit कातम होने के बाद अगर आप ये कर लेते हैं तो सर आप capable हो जाते हैं पंदरा नंबर score करने के तो सर दिखे एक दिन के अंदर आपके पंदरा नंबर जो बचे बहुत डरे हुए मैं उनको मैं suggest करूँगा आपने क्या करा सर इसमें basic concept करा assessment year previous year और residential status करा और आपके पंदरा नंबर इसमें से पक्के हो जाते हैं इस तरीके से paper का pattern design होगा सर exempted income क्यों छोड़वा दिया क्योंकि जब ये सारे chapter करेंगे हम इसके अंदर already सारे exempted income आ जाएगा तो जब हम सारे chapter को cover कर लेंगे तब पढ़ेंगे exempted income तब आपका आधे गंटे का काम होगा अभी exempted income आप पढ़ना चालो करोगे तो एक दिन भी लग जाएगा तो उसी wise क्योंकि salary के सारे deduction है इसके अंदर आपके इसके अंदर कुछ और deduction जो मैं बीच में clubbing of income में भी बात कर रहा हूँ कहीं ने कहीं मैं बात कर रहा हूँ तो वही इसके अंदर है अब आजाता है unit 2 so important unit 2 में salary chapter एक house property है हमें अब पता है कि हमारा nature क्या रहता है कि जब हम किसी चीज के साथ बहुत time तक spend करते हैं तो विकार लगने लगता है सेम ऐसे salary थोड़ा बड़ा chapter है अगर हमने इसको 2-3 दिन रखा तो शाइद income tax भीकार लगने लगे ठीक है न तो इसलिए मैं वो chapter focus करूँगा जिसको करने में आपको interest आता जाए तो sir salary नहीं करेंगे पहले आपने करना है income from house property sir ये unit आपका 20 number का है 10 number का ये income from house property करते ही आप 10 number score कर लोगे और मैं इसके लिए days revise की बताओ न तो मैं दो दिन दे रहा हूँ लेकिन ये दो दिन मैंने जादा बता दिया है और ये marks है दो दिन मैंने जादा बता दिया जिसने कर रखा है पहले से chapter उसके लिए तो sir आदे दिन का काम है जिसने नहीं कर रखा वो दो दिन में इसको खतम करेगा सारा वीडियो देखेगा पहले देखने के बाद फिर question practice करेगा इसमें भी हला कि बहुत सारे मैंने वीडियो डाले हुए मैं इसको भी short कर दूँआ ताकि आपका syllabus भी complete हो जाए और exam oriented सारा preparation भी हो जाए salary सर अभी हाथ मत लगाईएगा salary में time लगेगा जिस situation से बोल रहा हूँ यानि पहले आप ये खतम करोगे ये खतम करने के बाद ये test भी मैं इसी sequence में लेने वाला हूँ पहला जो test में 10 के बाद दूँआ न ये पहले unit में उठा के मैं test दूँआ दूसर टेस में लूँआ पहला unit प्लस HP दोनों को जोड के लूँआ यानि जोडता जाओंगा अगला चप्टर सर तीसरा unit जो कहता है न ये भी हमारा 25 नंबर का unit है जिसके अंदर है हमारा PGVP और एक है हमारा capital gain और एक है हमारा other source तो सर नंबर 1 पे मैंने बता दिया और 2 पे भी बता दिया इस चप्टर को नंबर 3 पे उठाना है आपको study के लिए नंबर 4 को उठाइए capital gain सर जब capital gain करेंगे न तो जो बच्चे live classes में थे ठीक है ओके पर जिनके पास time नहीं बचा तो वो special case जो करवाए थे insurance वाले या फिर आपका compulsory acquisition वाइदा government और compensation enhancement वो वाला topic आपके skip भी कर सकते हो exam में नहीं पूछा जाता वो topic बाकी इसके अंदर majorly आपको पढ़ना है 54 की सारी series जो की आएगा उसमें भी examiner ने बोला हुआ है कि 54 और 54 B के हम practical question और 54 F के practical question में implementation करेंगे बाकी theoretical हम पूछ सकते है उसका भी examiner ने schedule बोला हुआ है तो सर इसके बाद number 4 कितने number का exam में question आएगा सर 10 marks सर कितना time लगाएं इसके अंदर 2 दिन लगेंगे सर तो सर days count करिए आप एक बार आपका इसमें मान लेते हैं डेट दिन लग गया यहाँ पे मैंने 2 दिन आपका 4-5-5 दिन मैं आपके ले चुका हूँ revision के purpose से अब इतने दिन में आप कितने number score कर सकते हो 5 दिन के अंदर 10, 20 और 35 number आपका 35 number पास होने के लिए सर्फ चाहिए 30 number ठीक है तो आप अगर 5 दिन भी sincerely पढ़ लेते होना तो पास तो वैसे हो जाओगे तो पास होने की tension तो पहले छोड़ दो आप तो आपको passing marks चाहिए होता है 30 और आप 35 marks का कर लेते हो इस तरीके से इसके बाद सर क्या करना है इसके बाद हमें साथ के साथ जैसे ये chapter करेंगे पहले हम start करेंगे deduction पहले हम start करेंगे deduction सर नंबर 1 पे ये हो गया नंबर 1 और 2 नंबर भी डाल देता हूँ ताकि आप बाद में जब PDF मिले तो आप लिख लेंगे सबसे पहले नंबर 1 पे ये वाला पार्ट किया नंबर 2 पे ये वाला पार्ट किया नंबर 3 पे ये वाला पार्ट किया और ये हमें नंबर 4 पे करना है और सर नंबर 5 पे आ जाते हैं ये पार्ट करना है सर डिडेक्शन में हाला कि मैंने पूरे के पूरे चप्टर नहीं दिये deduction के अंदर पूरे chapter नहीं दियें लेखिन मैंने deduction में वो topic जरूरत रहा है जो इससे related है तो सबसे पहले इसको करना है सर इसके अंदर कितना लेना है आपको half day लेना है half day मैंने ज़्यादा बोल दिया क्योंकि theoretical part है समझने वाला है तो इसके अंदर half day लीजिए सर जितना आप करेंगे इसमें से कितने marks का question आएगा सर 6 marks का question fix है कि इसमें से पूछा ही जाएगा 6 marks का इसके अंदर से question fix है कि पूछा जाएगा इस बात का ध्यान रखिएगा अच्छा सर 6 marks का इसमें से अब कितने number score होगे आपके 41 number होगे almost आप 50% से अब अब जा चुके हो marking scheme क्योंकि 75 का paper आएगा 75 का आदा जो होता है वो कितना होता 37 तो आप 41 number का cover कर लेते हो कितने दिन में मात्र 6 दिन के अंदर अंदर अब सर इसके बाद आगे पढ़ते हैं और क्या पढ़ेंगे सर इसके बाद अब इसके बाद हलाकी chapter बहुत सारे दिख रहे हैं आप clubbing of income को उठाएंगे इसके बाद सर clubbing of income कितने दिन में लगना है last class में मैंने 45 से 50 मिनट में खतम किया था chapter आप hardly वीडियो देखते भी है तो आपका ये मैं मान के चलू तो ये 2 hours में आप इसको revise करके लिख के खतम कर लेंगे सर सवाल इसमें से 6 number का पूछा जाए इसमें से 6 marks के question आएंगे आपके इस बात का ध्यान रखिएगा clubbing of income के बाद सर अभी भी बहुत सारी चीज़े हैं यहां पे given अभी मैंने क्या छोड़ दिया सर salary छोड़ दिया PGP भी छोड़ दिया और इधर से मैं अब आगे आता हूँ सर इसके बाद हमें जो chapter pick करना चाहिए वो pick करना चाहिए setup and carry forward सर मैं भी इसको खतम करने में जादा सा जादा 2 classes लूँगा मैं और यह आपका five hours के अंदर यह chapter पूरा खतम हो जाएगा जब आप खुद पढ़ोगे मैं दो घंटे में खतम कराऊँगा आप five hours लोगे क्यों लोगे लेंगे सर five hours क्योंकि आप लिख के भी करोगे आपको याद भी तो करना है साथ के साथ उसके हिसाब से अभी मैंने हाला की यह chapter आपका खतम हो आप मान के चलो खतम ही है एक दिन मैं अभी start करूँगा और यह finished हो जाएगा इसमें ज्यादा कुछ ऐसा नहीं है सर यह chapter हमने खतम कर लिए इसके बाद क्या करना चाहिए सर अब देखिए आपका ये topic आता है इसके बाद ये topic आ गया ये topic मतलब कुछ topics है इस topic को बाद में बात करेंगे अब आ जाएए सर कौन से salary करेंगे इसके बाद numbering देखते जाएगा salary करिएगा salary आपके exam में 15 marks का आएगा salary करिएगा salary आपके exam में 15 marks का ऐसे situation में कितना time लेना चाहिए मैं कहूंगा 4 दिन देखिए आप जब पढ़ेंगे न तो कुछ चीज़े ऐसी है जिसके अंदर आप ज़्यादा time लेंगे मैं salary में time बोल रहा हूँ 4 दिन लेना है आपको मतलब कम से कम 10 से 15 गंटे तो आपको देने है क्यों sir क्योंकि आप अच्छे से करोगे सवाल तभी आप attempt कर पाऊगे नहीं तो एक point की वज़े से भी आपका पूरा सवाल गलत हो जाएगा मैं time distribution की बात करूँ तो sir कितने दिन होगे यहाँ पे 2 दिन थे मान लेते हैं और दो दिन के बाद यहाँ पे आपके हो जाते हैं कितने दिन चार दिन और दो छे दिन तो कितने होगे total आठ दिन यहाँ पे मैंने आपको बोला दो दस दिन और यह मान लेते हैं सब मिला के एक दिन तो ग्यारा से बारा दिन मान लेते हैं एक्जाम के हमारे exactly बात करें तो आज 7 है 28 को पेपर है उससे पहले प्रोग्राम का पेपर है regular college का तो मान लेते हैं 25 को पेपर है तो 25 से और आज से बात करें तो 10 से 15 दिन का time है और कितने दिन हो गया हमारे 12 दिन ठीक है अब इसके बाद सर जो प्रोग्राम वाले बच्चे है उनके लिए इतना करने के बाद एक दो चेप्टर और भी करेंगे मैं प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ सर कंप्यूटेशन अफ टोटल इंकम ऑफ इंडिवीज्वल सर टेक्स लाइबिटी इंडिवीज्वल अब यहाँ पे आगया 5 लीडिंग केस सर 5 लीडिंग केस सिर्फ ओनर्स के अंदर है और 5 लीडिंग केस प्रौपर थियूरीटीकल केस है जिसमें सीला कौसिक का केस है राजा बिनौई कुमार का केस है और भी डिफरेंट केस है जो कि मैं करा दूँगा एक दिन हाड ली मुझे कराने में लगेगा अब इससे ये न computation of total income computation of total income का मतलब होता है कि सारे chapter आपको आता है examiner एक combo question बनाएगा जिसमें salary भी डाल देगा जिसमें HP भी डाल देगा जिसमें other source भी डाल देगा जिसमें capital gain भी डाल देगा और बोलेगा सभी income को total करके दिखाईए तो sir ये chapter कोई बच्चा तो starting में करी नहीं सकता ये जो दोनों chapter है अगर आपने ये सारे के सारे chapter finish कर लिए तो automatically ये chapter आपको आता है अलग से index बना के भले ही दे रखा है लेकिन ये chapter आपको पहले से आता है अगर आपने बाकी कर लिए तो मैं तो इसके लिए तो time लूगा ही नहीं करने के लिए ये आप self practice करोगे जब आपका पूरा syllabus होगा तो यहां से देख लो ये syllabus भी reduce होगया यानि यहां से यहां तक की मैं बात करूँ तो sir इसकी तो tension लेने ही नहीं आपको यानि sir यहां पर ये तीनों chapter भी खतम हो गए यहां से ये सारा भी खतम हो गया salary house property अब pgbp की बात करते है sir pgbp में कितना time लगेगा honors वाले बच्चों को इसमें ज़्यादा time लगेगा program वाले बच्चों को hardly one day और honors वाले बच्चों को जितना time लग जाए last chapter हम ये pick करेंगे program वाले बच्चों को एक दिन लगेगा sir taxable income कैसे calculate करनी है format बताओ मैं सारी चीज़े बताऊंगा ऐसा नहीं कि मैं नहीं बता रहा बताऊंगा उसको program के अंदर become program के अंदर sir इसमें से क्या पूछा जाएगा only depreciation का concept जो की मैंने salary में भी छुडवाया था जो की मैंने capital gain में भी छुडवाया हुआ है depreciable assets सिर्फ depreciation section 32 honors वालों के अंदर इसके अंदर receipt and payment देंगे और उसके इसाब से पूछेंगे income निकालना इतना मुश्किल नहीं है simple सा है बस वहाँ पे कुछ section 44 A, 44 AD वगेरा वो हम अराम से कर लेंगे तो sir program वाले बच्चे जब करेंगे अभी हाला कि मैंने ये chapter नहीं कराया लेकिन जब मैं करा दूँआ तो revision करने बैठोगे तो आप ध्यान रखना इसको आप two days में revise कर सकते हो ठीक है two days में आप revise कर सकते हो depreciation honors वालों के लिए मैं last के अंदर ये बता दूँगा जब chapter होगा न तो उसकी के इसाब से तो आप मैं सबसे पहले बोलू तो इसकी तो tension छोड़ दो देखो ये भी आपने कर लिया ये भी आपने कर लिया sequence देखना ये भी अब other source one day sir मैं other source इसनी ली ले रहा मैं अभी चाहूं तो करवा दूँ other source other source में से क्या question आएगा कोई भी 6-7 income बताईए जो कि other source के अंदर आता है इतनी सारी income आपको भी पता है नॉर्मली आपका interest है dividend है या फिर आप तो बस उसको एक systematic way में करेंगे one day में other source खतम हो जाएगा अब जो बच्चे scared हैं कि sir हमारा syllabus कब खतम होगा हमारा syllabus कब खतम होगा उसके लिए ये वाला portion खतम कर चुके हैं already बस एक agriculture income रहता है ये one day लूँगा मैं आप देखिएगा count कर लीजिएगा मैं 15 तारिक क्यों बोल रहा हूँ सले बस मैं खतम कर दूँगा 15 तारिक तक क्योंकि कुछ planning है one day में ये खतम करूँगा पूरा इसके बाद ये पूरा हो चुके है almost done exempted income मैंने बोला कि एक दिन बस reading करना है क्योंकि जब मैं कर लूँगा सारा तो reading रहेगा तो unit 1 मेरा खतम unit 2 पहले ही हम खतम कर चुके हैं इसके अंदर कुछ भी pending नहीं है एक्स्ट्रा question practice के लिए करना है तो वो हम कर लेंगा जैसे salary के अंदर बच्चे बोल रहे है के सार retirement वाले भी कुछ questions करा दो आप try कर ये होंगे कर दोगे तो होंगे अगर सोचोगे ने कि मैंने retirement वाले portion नहीं कराया तो नहीं होगा ऐसा नहीं मैंने provision सारे करा दिये हैं आपको सार इसके अंदर capital gain हो चुका है other day अभी यहां से यहां तक देखो तो एक दिन मुझे इतने पूरे slayvus में लगेगा एक दिन मेरा इसमें जाएगा दो दिन count हो गया यानि slayvus pending में सिर्फ दो दिन है इधर आ जेगे सार clubbing कतम कर चुके हैं चैटप में एक दिन लूगा तो कितने दिन का slayvus pending रह गया तीन दिन का पैंडिंग रह गया deduction में पैंडिंग में एक दिन लूगा मैं कितने दिन का पैंडिंग रह गया क्योंकि balance के जो deduction है 80G के हो चाहे आपके 80QB के हो चाहे UK के हो सारे करवाने है चार दिन का slayvus मेंली आपका रहता है यहाँ पैंडिंग अब बात करते हैं सर मैं PGBP को last में इसलिए ले रहा हूँ मैंने 15 तक का है सर slayvus करा दूँगा 15 तक आपका 95% to 98% हो जाएगा PGBP को मैं इस तरीके से लेके चलूँगा तक भी आपके धीरे धीरे प्रोविजन चलते रहे और इधर रिविजन और टेस्ट चलते रहे तो फरक नहीं पड़ेगा उसके हिसाब से दिखा जाए तो PGBP वाला कॉंसर्प्ट जो रहेगा 16-17 तक एक्जाम में आने वाला सारा टॉपिक हो जाएगा उसके बाद आपके बिटविन दा जो मैं प्रैक्टिस कोश्चन की बात कर रहा हूँ जैसे 10-year की कोश्चन होगे वो करेंगे तो देखा जाए तो 4-5 दिन आज 7 तारिक है 4-5 दिन मुझे लगने है इस पूरे स्लेवर्स को अच्छे से खतम करने में अब बात करते हैं सार इस यूनिट पर डिसकर्शन नहीं चल रही इस यूनिट का आपको सिर्फ रिकॉर्डिट लेक्चर मिलेगा क्योंकि लाइव में मैंने देखा यूटिलिटी यहाँ पर एक्सल का खोल के देख लिया पर दिक्कत हो रही है टाइप करने में तो मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके वो वीडियो कल सुबह 11 बजे तक अपलोड हो जाएगा कुछ पार्ट अपलोड क्योंकि इसके अंदर 20 सीट है टोटल 20 सीट तो हर एक सीट को मुझे समझाना है कि इस कॉलम में क्या आएगा इसमें क्या होगा तो वीडियो ब्रेक करके फिर उसके बाद एक मर्ज वीडियो करके आपका कल 11 बजे तक क्या 12 बजे तक अपलोड कर देंगे सर इसमें क्या आता है सर प्रिपरेशन ओफ इंकम टेक्स रिटर्न सर एक्जाम में कुश्चन्स की बात कर रहा हूँ एक्जाम में सरिफ इंकम टेक्स रिटर्न कब एपलाई होगा नहीं होगा ये पूछा जाएगा बाकी फाइलिंग रिटर्न मैनुवल ऑनलाइन ये सारे आपके इंटरनल एसेस्मेंट के पार्ट है एक्जाम ओरिएंटिड पार्ट नहीं है तो अगर मैं पेपर की बात करूँ जो एक्जाम होगा 75 उसमें इसका कॉंट्रिबूशन ना के बराबर होगा ऑप्शन में रहेगा तो इस यूनिट को जो बच्चा छोड़ भी देता है फाइनल पेपर के लिए कोई फरक नहीं पढ़ता लेकिन रियल लाइफ में बहुत इंपोर्टेंट है और इंटर्नल कॉलेज के लिए इंपोर्टेंट है जो बच्चे डर रहे हैं कि सर स्लेबस कैसे कतम किया जाए मैं उनको एक प्रोविजन बता रहा हूँ सर एक इस यूनिट को आप छोड़ सकते हो मैं तो कराऊंगा ही अब आप सर कितने लेक्चर लोगे कितने चप्टर मैंने बोला कि सर आपका स्लेबस पांच दिन में खतम हो जाएगा अब पांच दिन के बाद मैं सौ लेक्चर बना दूँ मैं एक्स्ट्रा टॉपिक और वो बता दूँगा जिनको लगता है सुटिबल सर हमें आगे फ्यूचर में काम आएगा तो कर लेना चाहिए तो आ जाईएगा जिसे नहीं लगता तो वो जरूरी नेसेसिटी नहीं रहेगा वो आला पार्ट क्योंकि कुछ बच्चे कह रहे हैं सर दिन में जो आफलाइन वाले कॉलेज जाते हैं हमारा छूट जाएगा यह हो जाएगा तो मैंने इसलिए सोचा कि भाई या दिन में छूट जाएगा तो फिर कोई चैप्टर नमबर टू आपका रेजिदेंशल चैप्टर नमबर थ्री हाउस प्रॉपर्टी चैप्टर नमबर चार क्यापटल गेन चैप्टर नमबर पांच डिडेक्शन जो सीक्वेंस लेना है चैप्टर नमबर छे क्लबिंग और सर clubbing of income को न अलग से भी बोलते हैं सलेबस में देखोगे तो कहीं clubbing of income मिले गा है नहीं इसको बोलते है income other person aggregation of income book के नाम से बोला जाता है chapter number 7 set of एक बच्चे जो कुछ बच्चे YouTube पे भी class लेते हैं वो तो ये कहना है का सर धाई मैंने से मैं वीडियो देख देख के परिशान हो चुका हूँ तो अब मेरा कोई गलती नहीं है उसके अंदर आपका देखो जितनी classes है वो तो लेनी पड़ेगी क्योंकि salary के अंदर काफी सारी classes थी अब मैं तो syllabus कराऊँगा न मैं ऐसे सरी बोल दू के income text और बोलू चलो syllabus खतम तो बात नहीं बनेगी आठवे नंबर पे आपको करना है salary और नवे नंबर पे आपको करना है सर इसके supporting में नवे नंबर पे PGPP तो नहीं लेंगे हम नवे नंबर पे लेंगे other source और सर दसवे नंबर पे हम करेंगे और ग्यारवे नंबर पे miscellaneous और बारवे नंबर पे आपका PGPP में अब एक बात ध्यान दीजिएगा PGPP के अंदर मैं क्या क्या कवर करूँगा business and profession honors के अंदर ना partnership firm भी है मैं वो चीज़े PGPP के अंदर के कवर करूँगा individual assessment वो मैं यहीं कवर कर लूँगा अलग से आपके unit जो दे रखा है वहाँ पे मैं जाके मैं यहां से connect करके कर लूँगा तो individual assessment या partnership firm की liability calculation वो मैं यहीं पे cover कर लूँगा वहाँ पे मैं लेके नहीं जाऊँगा जिस हिसाब से मैं लेके चलूँगा सर इसके बाद agriculture income और last में leading case जो है जो है वो करेंगे यह सारा chapter हमारा है अगर मैं कितने कर चुके हैं एक दो सर वन डे लीजिए खतम एक यह मैंने हलाकी बताया वन डे में करने वाला chapter है यह ऐसा नहीं है कर नहीं हो सकता सिर्फ 24B जो बच्चे पहले से कर चुके हैं इस हिसाब से revision करिए कुछ में मैंने कम जान बूच के लिखा हुआ है और सर यह maximum जितना भी लग जाए कम सर एक दिन, दो दिन, चार, पांच, छे, चार, दस, एकी, ग्यारा और बारा, तेरा दिर में आपका syllabus खतम हो जाता है प्रोग्राम का honors का paper 28 को है तो सभी का paper खतम होगा जैसा करवाय जा रहा है न आप paper का pattern आप book से करते हैं और question तो definitely solve होई जाता है कुछ बच्चे न exam के time पे सबसे बड़ी गलती करते हैं कि वो उन question के चकर में पढ़ जाते हैं जो मुस्किल है मुस्किल इन दा sense जिसके अंदर out of box कुछ पूछा गया है आपके grease आउजा बुक में illustration और एक है problem एक illustration भी है illustration के अंदर ही problem भी है और एक है आपका practical problem जिसके answer छोटे छोटेगी बन है उन सभी को मैं बोलता हूँ कि avoid करे करने से आप सीधा उसमें सिर्फ क्या करें जाके appendix उसके अंदर पिछले 15-20 साल के questions paper है उन appendix में से भी मैं कुछ question बोलेंगा sir appendix में कि मैं appendix के लगबग लगबग 50% question में board पे करता हूँ आप check करोगे जब करोगे न तो कुछ ना कुछ आपको मिल रहा होगा उन्हीं appendix के question मैंने 10 year में भी डाले 10 year basically past year की question है और 10 year को कर ले और 10 year के पहले chapter wise खतम करें फिर paper wise भी खतम कर लें यह सारा का सारा plan है जो कि आपको करना चाहिए एक मिन्ट back कर देते हैं